हेलो स्टूडेंट्स 11th class के लिए टॉपिक है टैक्सॉन और कैटेगरी में डिफरेंस, फ़र्क क्या है इनमें। Diversity biology का ये टॉपिक है 11th class. हम एक्सप्लेन करेंगे कैटेगरी और टैक्सॉन। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा कैटेगरी, ठीक है जी, फिर टैक्सॉन लिखूंगा। देखेंगे कैटेगरी क्या होती है। देखो कैटेगरी का जब डेफिनेशन देखते हैं हम ये, इसको ये बोल सकते हैं कि it deals with ranking. It deals with, पहला पॉइंट लिखेंगे it deals with ranking, deals with ranking, ठीक है ना। ये रैंक होती है, रैंक, रैंकिंग। अभी एग्जाम्पल से आपको समझ आ जाएगा। और कैटेगरी जो है ये एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में है, एब्स्ट्रैक्ट टर्म है हमारे पास, ये एब्स्ट्रैक्ट टर्म है। एब्स्ट्रैक्ट टर्म, एब्स्ट्रैक्ट का मतलब है जो कंक्रीट में ना हो उसको एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं, ठीक है ना। और इसका मतलब होता है कि वन पर्टिकुलर रैंकिंग, ठीक है ना, one particular, one particular ranking, इसको हम बोलते हैं कैटेगरी, ठीक है जी। और हम टैक्सॉन को आप देखें, टैक्सॉन, टैक्सॉन ये हमारे पास कैटेगरी है, ये हमारे पास टैक्सॉन है। अगर हम टैक्सॉन को देखें तो टैक्सॉन को हम ऐसे बोलते हैं कि डील्स विद ऑब्जेक्ट। हमने यहाँ लिखा है डील्स विद रैंकिंग, हम यहाँ लिखेंगे deals with, deals with object, ये डील्स विद ऑब्जेक्ट, ठीक है। और ये एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, ये रियल है, रियल, ठीक है। और ये जो टैक्सॉन होता है it may belong to any ranking, हम लिखते हैं it may belong to any ranking, ठीक है ना, it may belong to any ranking. मतलब क्या है इन चीज़ों का, ये अभी आप एग्जाम्पल से समझ लोगे, एग्जाम्पल से समझ लोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्लास है कैटेगरी, क्लास है कैटेगरी, और जो एव्स है, एव्स हमारे पास टैक्सॉन है, ठीक है ना। अगर हम, अ, लिख-, लिखते हैं ना बर्ड्स में, बर्ड्स में लिखते हैं हम क्लास एव्स, बर्ड्स की क्लास एव्स होती है, जो क्लास होगी वो कैटेगरी है, एव्स जो है वो टैक्सॉन है। हम लिखते हैं ऐसे फाइलम, ठीक है, फाइलम लिखते हैं। फाइलम फॉर एग्जांपल हमने लिखा पोरीफेरा, पोरीफेरा जब हम लिखते हैं कि फाइलम पोरीफेरा, तो पोरीफेरा हो गया टैक्सॉन, फाइलम हो गया कैटेगरी। जब हम लिखते हैं किंगडम, किंगडम मोनेरा, ठीक है जी, M O N E R A, Monera जो है ये फाइलम है और जो किंगडम जो है ये कैटेगरी है, ठीक है। ये तीनों चीज़ें जो हैं इसको लिखेंगे हम ये कैटेगरीज हैं, ठीक है? और ये जो तीनों चीज़ें यहाँ से हैं, ये टैक्सॉन है। क्या है ये? ये टैक्सॉन है। हमने लिखा यहाँ पे टैक्सॉन रियल है। देखो एव्स, परिंदे, पॉरीफेरा, मोनेरा में बैक्टीरिया आते हैं, ये रियल हैं, ठीक है जी। और आ, हमने यहाँ लिखा कि कैटेगरी जो है ये एब्स्ट्रैक्ट टर्म होती है, क्लास एब्स्ट्रैक्ट है, फाइलम एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, किंगडम एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, ठीक है। ये रैंकिंग है, क्लास एक रैंक है, फाइलम एक रैंक है, किंगडम एक रैंक है। इस रैंकिंग को हम बोलते हैं कैटेगरी। और टैक्सॉन जो होता है कि किसी भी रैंकिंग को बिलोंग कर सकता है, किसी भी रैंकिंग को बिलोंग कर सकता है। कोई टैक्सॉन क्लास है, कोई टैक्सॉन फाइलम है, कोई टैक्सॉन किंगडम है, ये किसी भी रैंकिंग को बिलोंग कर सकता है। और ये रियल होता है टैक्सॉन, टैक्सॉन रियल होता है, ये एब्स्ट्रैक्ट नहीं होता है, एब्स्ट्रैक्ट नहीं होता है, ठीक है। और टैक्सॉन जो है deals with objects, taxon does not deals with the ranking, it deals with object, ठीक है। और ये आ, जो हमारे पास कैटेगरी होती है deals with the ranking, it deals with the ranking. यहाँ पे मैं एग्जांपल आपको दूंगा, जैसे यहाँ लिखने वाला हूँ मैं किंगडम, ठीक है जी, phylum, class, order, family, genes और स्पीशीज, और स्पीशीज, ठीक है। ये जितने भी मैंने लिखे kingdom, phylum, class, order, family, gene, species, ये ऑब्लिगेट कैटेगरीज हैं। और ये ऑब्लिगेट कैटेगरी जो मैंने लिखे, ये आदमी का मैं आपको बताऊंगा, मैन का आपको मैं बताऊंगा, इसके जो हमारे पास क्लासिफिकेशन है वो बताने जा रहा हूँ मैं। सबसे पहले हम किंगडम लिखते हैं, मैन में किंगडम एनिमेलिया, एनी किंगडम हो गया एनिमेलिया, ठीक है। फाइलम जो है आदमी का वो है Chordata, C H O R D A T A. ये जो किंगडम है ये हमारे पास कैटेगरी होती है, फाइलम भी कैटेगरी है, एनिमेलिया जो है ये टैक्सॉन है, कॉर्डेटा जो है ये टैक्सॉन है, और क्लास जो आदमी की होती है इसको बोलते हैं मैमेलिया, क्या बोलते हैं, मैमेलिया, ठीक है ना। और जो ऑर्डर है आदमी का हमारा वो वो हमारे पास होता है Primata, P R I M A T A, Primata, ठीक है जी। और फैमिली है Hominidae, H O M I N I D E A, Hominidae, ठीक है। और जीन्स जो है वो है होमो, और हमारे पास जो स्पीशीज है वो है sapien, S A P I E N S sapiens ठीक है ना? जीन्स का पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल होना चाहिए, स्पीशीज़ का पहला जो है वो स्मॉल में होना चाहिए। देखो ये जो मैंने एनिमेलिया लिखा, कॉडेटा लिखा, मैमेलिया लिखा, प्राइमेटा लिखा, होमोनिडिया लिखा, होमोसेपियन जो मैंने लिखा, ये सारे टैक्सॉन हैं। क्या हैं? टैक्सॉन। और ये जो है kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ये सारे के सारे कैटेगरीज होते हैं। क्या होते हैं? कैटेगरीज होते हैं, ठीक है। कहीं पे क्लास मैमेलिया है, कहीं पे और कुछ चीज़ होगी, जैसे फाइलम है हमारे पास कैटेगरी, और कहीं पे टैक्सॉन इसका कॉडेटा होगा, कहीं पे टैक्सॉन इसका नॉन कॉडेटा होगा, या कहीं पे किंगडम हमारे पास है वो एनिमेलिया है, कहीं पे किंगडम जो है वो प्लांटे होगा। क्या होगा? प्लांटे होगा। आपको समझ आ रही है? तो होपफुली आपने ये डिफरेंस जो है ये समझा होगा। कैटेगरी रैंकिंग से डील करता है, ये एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, और एक पर्टिकुलर रैंकिंग को हम कैटेगरी बोलते हैं। टैक्सॉन जो है वो रियल होता है और टैक्सॉन जो है ये ऑब्जेक्ट के साथ डील करता है, ठीक है। जैसे एव्स है, पोरीफेरा है, मोनिरा है, ठीक है। और ये जो टैक्सॉन है ये किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करता है, किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करता है। फॉर एग्जांपल ये एनिमेलिया टैक्सॉन जो है ये किंगडम को बिलोंग करता है, कॉडेटा जो है ये फाइलम को बिलोंग करता है, मैमेलिया जो है वो क्लास जो कैटेगरी है उसको बिलोंग करता है। होपफुली आपने समझा होगा। Thank you.